Hello students, welcome back to my channel. तो आज के क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Oral Care के बारे में, जिसमें नीम और Clove का क्या यूज़ है, इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या क्या लगते हैं, इसके बारे में आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Herbal cosmetic for oral care के बारे में जैसे देखें तो इसमें Introduction बोला जा रहा है कि हम लोग इसमें जैसे बेसिक से देखें तो फिर Oral Care में हर्बल्स का क्या यूज है, इसी के बारे में हम लोग आज के क्लास में डिस्कस करेंगे। तो उसका Introduction थोड़ा सा देख लेते हैं। Herbal remedies have a long history of use for gum and tooth problems. अब जैसे देखें तो फिर जो हम लोग, अ, हर्बल चीज़ों का, जो नेचुरल चीज़ों का है, बहुत लंबे समय से ही हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारे गम हो गए, हमारे टीथ हो गए, उसको ट्रीट करने के लिए, उसमें जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए यूज करते आ रहे हैं। In many traditional culture there are no plastic bristle brushes and rather the use of herbal chewing sticks are common. अब जैसे देखें तो पुराने समय में क्या होता था कि हम लोग, अ, जो ब्रिस्टल ब्रश आता था, है ना, प्लास्टिक ब्रिस्टल ब्रश आता था, उसका हम लोग यूज नहीं करते थे, है ना। उसके जगह हम लोग क्या करते थे, जो स्टिक्स आता था, जैसे नीम की दातून जो है, हम लोग क्या करते थे उसको, अ, यूज करते थे, उसका यूज करते थे। तो उसी, उसी की तरह इसमें बोला जा रहा है कि क्या है, हम लोग पुराने समय में ब्रश के जगह हम लोग क्या करते थे, चेविंग स्टिक्स का जो है यूज करते थे। एंड और आगे जैसे देखें, in traditional medicine the following herbs have a long history of use for prevention the prevention and in, uh, assisting the body, uh, to heal itself in gum and tooth disorders. अब, अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि हम लोग जो नेचुरल जो प्लांट्स हो गया, herbs हो गया, उनसे क्या करते थे, मेडिसिन प्रिपेयर करते थे। किस चीज के लिए, जो हमारे गम्स हो गए, टूथ, टूथ डिसऑर्डर्स हो गए, तो इसको रोकने के लिए, इसको प्रिवेंशन के लिए, अपने बॉडी को हील करने के लिए क्या करते थे, इन सब चीजों का यूज करते थे। अब इसमें फर्स्ट है हमारा नीम, जो क्या करते हैं Oral Care products में जिसका मोस्टली यूज किया जाता है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है हमारा इसमें जैसे नीम में बोला जा रहा है कॉमन नेम, तो फिर neem and neem tree. And botanical name में जैसे देखें तो फिर एजाडिरिक्टा इंडिका इसको बोला जाता है। फैमिली जैसे देखें तो मेलिएसिस फैमिली से ये क्या करता है, बिलोंग करता है। आगे जैसे इसका Introduction देखें तो इसमें बोला जा रहा है neem sold as a wonder drug in, uh, stretched as far back as four, 4500 years ago and has numerous health restoring benefits. अब इसमें जैसे देखें तो बोला जा रहा है कि जो हमारा नीम जो है, है ना, एक तरीके का बहुत ही जबरदस्त जो, जो रहता है ड्रग रहता है, इसका जो है पुराने समय से ही क्या किया जा रहा है, यूज किया जा रहा है, इसका बेनिफिट्स लिया जा रहा है Oral Care products में। अब जैसे देखें आगे तो फिर therapeutic benefits of neem in oral and dental problems has provide its efficacy as an excellent and inexpensive anti microbial, anti inflammatory and anti cancer agent. अब जैसे देखें तो फिर हमारा जो Neem जो है इसका जैसे Oral Care में इसके बेनिफिट्स देखें, थेरेपेटिक बेनिफिट्स देखें, तो इसमें जैसे बोला जा रहा है कि इसका जो है बहुत ही ज़बरदस्त यूज़ किया जाता था किसके, किस चीज़ों में, एंटी माइक्रोबियल एजेंट के रूप में, एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट के रूप में एंड एंटी कैंसर एजेंट के रूप में क्या किया जाता था, नीम का यूज किया जाता था। अब आगे जैसे देखिए इसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ नीम के बारे में, तो फिर इसमें एजार्डिरिक्टीन हो गया and other are nimbinin and nimbin, nimbidin, nimbidol, sodium nimbinate and guidinine, selinene and quercetin. तो ये सब इसके क्या है, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं। आगे जैसे देखिए थेराप्यूटिक यूज के बारे में कि नीम का जो है ओरल डिसीजेस में कैसे किस तरीके से यूज किया जाता है, तो फिर इसमें जैसे देखें एंटीबैक्टीरियल एक्शन के रूप में यूज किया जाता है, एंटी इन्फ्लामेटरी के रूप में यूज किया जाता है, एंटी फंगल एक्शन शो करता है, एंटीऑक्सीडेंट की तरह इसका यूज किया जाता है, एंटी कार्योजेनिक इफेक्ट्स के रूप में भी इसका यूज किया जाता है जो हमारा नीम रहता है उसका। आगे जैसे देखिए हमारा सेकंड है Clove. Clove यानी कि लौंग, तो फिर इसका कॉमन नेम है Clove जैसे लौंग एंड बोटानिकल नेम है सिजीनियम एरोमेटिकम एंड इसका सिनोनिम्स जैसे देखें तो फिर यूजीनिया कैरोफालाटा एंड इस ये जो फैमिली किस फैमिली से बिलोंग करता है, मैरिटेसी फैमिली से ये जो है बिलोंग करता है जो Clove रहता है वो। इसका Introduction देखें तो फिर clove is an evergreen tree which produce a flower bud that has numerous medical properties. अब अब इसमें जैसे बोला जा रहा है जो हमारा Clove रहता है एवरग्रीन ट्री रहता है जो प्रोड्यूस करता है फ्लावर बड प्रोड्यूस करता है, जैसे इस तरीके का इसका फ्लावर बड टिप का इसका क्या रहता है जो हमारा Clove रहता है वो रहता है। इसमें जैसे न्यूमेरियस मेडिसिनल प्रॉपर्टीज जो है इसके अंदर प्रेजेंस रहता है, है ना, तो ये Clove रहता है। इसमें आगे जैसे देखें clove oil is an traditionally use and savouring agent and anti microbial agent in food. अब जो है Clove ऑयल का जो है यूज किया जाता था, यानी कि लंबे समय से इस चीज का यूज किया जा रहा है किसके, किसके रूप में, एंटी माइक्रोबियल एजेंट के रूप में, किसमें, फूड में, फूड्स में इसका ज्यादातर यूज किया जाता है। It has wide variety of biological activity like anti microbial, anti fungal, antioxidant. अब इसमें जैसे बोला जा रहा है इसके कई सारे बायोलॉजिकल एक्टिविटी है, like anti micro microbial activity show करता है, एंटी फंगल एक्टिविटी शो करता है, एंटीऑक्सीडेंट भी ये क्या करता है, प्रॉपर्टी जो है वो शो करता है। अब आगे जैसे देखें, अब आगे जैसे इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स के बारे में देखें तो फिर इसमें वॉलेटाइल ऑयल्स 15 टू 20% प्रेजेंट रहता है, eugenol 70 to 90%, vanillin and caryophyllene and acetyl eugenol 4%, tannin 10 to 30% जिसको गैलेटोनिक एसिड भी इसमें प्रेजेंट रहता है, रेजिन रहता है, क्रोमनी भी प्रेजेंट रहता है, small quantities of ester, ketones and alcohols भी इसके अंदर प्रेजेंस रहते हैं। यूज ऑफ Oral Care के बारे में जैसे देखिए इसमें किस तरीके से इसका Oral Care में यूज किया जाता है, तो इसमें फर्स्ट है हमारा treating dry socket. Treating dry socket मतलब कि जो हमारे माउथ के अंदर जो हमारे टीथ जो रहते हैं उसमें से एक आध टीथ ऐसा भी रहता है जो खराब हो जाता है ना, ब्लैक ब्लैक उसमें दिखते रहता है, लेकिन वो ना बढ़ते रहता है ना उसमें कोई ग्रोथ दिखता है, वो सिर्फ वहाँ पे वो चिपका रहता है। तो वो क्या बोला जा रहा है, एक तरीके से सॉकेट की तरह उस जगह को वो पूरी तरीके से ब्लॉक कर दे रहता है, तो उसको ट्रीट करने में भी क्या करता है, ये हेल्प करता है। एज टेम्पररी रिस्टोरेटिव मटेरियल्स, अभी जैसे देखें एक तरीके से हमारे दांतों को फ्रेश करने के लिए यानी कि उसको ट्रीट करने के लिए भी इस चीज़ का यूज़ किया जाता है। As local anaesthetic agent, local anaesthetic के रूप में भी इसका यूज़ किया जाता है। फॉर टूथ पेन, अगर हमारे दांतों में पेन आ रहा है तो उसके लिए भी इस चीज़ का यूज़ किया जाता है। अगेंस्ट कैंडिडाइटिस, मतलब कि एक, एक तरीके से इन्फेक्शन जो होता है हमारे माउथ में, तो उसके लिए भी इस चीज़ का यूज़ किया जाता है Clove का। I hope आप लोग को अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। And thanks for watching this video.